पेरियार ने हिंदू धर में पस्रे ब्रह्मन वाद का कड़ा विरोध किया। उन्होंने तरकवाद, विज्ञान, आत्म सम्मान, समानता और महिला अधिकार पर खास जोर दिया। वो ब्रह्मनों की बनाई जाती प्रथा के घोर विरोधी थे। उन्होंने ने केवल ध्रमगंतों को जलाया, बलकि रावन को अपना नायक भीमाना। युनेसकों ने पेरियार को नए यूग का पेगंबर, दक्षिनपुर्व एशिया का सुकरात, समात सुधार कांदोलन का पिता, अज्यानता, अंध्विस्वास और बेकार के रीती रिवाजों का दुश्मन कहा है। आईए आपको पेरियार के वो पंदरा विचार बताते हैं जिने सुन कर ब्रह्मन वादियों को मिर्चे लगती है। और नष्ट करने की अपील करता हूँ। मैंने सब कुछ किया। मैंने सभी ब्रह्मन देवी देवताओं की मूर्तिया तोड़ डाली, तस्वीरे भी जला दी। लेकिन अगर फिर भी मेरी सभाओं में मेरे भाषन सुनने के लिए हजारों लोग इखटा होते हैं तो ये साफ है कि स्वाभिमान और बुद्धी का अनुबव होना जनता में जागरती का संदेश है। ब्रामन हमें अंद्विश्वासी बनाने के लिए तयार करता है। वो खुद आरामदा एक जीवन जी रखा है लेकिन तुम्हें अच्छूत कहकर निंदा करता है। मैं आपको सावधान करता हूँ कि उनका विश्वास मत करो। ब्रामनों ने हमें शास्त्रों और पुरानों की साहता से गुलाम बनाया है। अपनी स्थिती मजबूत करने के लिए उन्होंने मंदिर, ईश्वर और देवी देवताओं की रचना की। सभी मनुष्य समान रूप से पैदा हुए हैं तो फिर अकेले ब्रामन उचा कैसे हो सकता है और बाकी लोग नीच कैसे हो सकते हैं। आप अपनी मेनत की गाड़ी कमाई क्यों इन मंदिरों में लुटाते हो। क्या कभी ब्रामनों ने इन मंदिरों, तालाबों या अन्य प्रोपकारी संस्थाओं के लिए एक रुपया भी दान दिया है। हमारे देश को आजादी तब ही मिली समझनी चाहिए जब ग्रामनी लोग देवता, अधर्म, जाती और अन्द्विस्वास से चुटकारा पा जाएंगे। आज विदेशी लोग दूसरे घरों पर संदेश और अंत्रिक स्यान बीज रहे हैं। और हम, हम ब्रामनों द्वारा श्राद में प्रलोक में बसे अपने पूर्वजों को चावल और खीर बेज रहे हैं। क्या ये बुद्धिमानी है? इश्वर की सत्ता सुईकारने में किसी बुद्धिमत्ता की आवशक्ता नहीं पड़ती, लेकिन नास्तिक्ता के लिए बड़े साहास और दड़ विश्वास की जरूरत पड़ती है। ये स्थती उनी के लिए संभव है जिनके पास तर्क और बुद्धि की शक्ती हो। ब्रामनों के पैरों पर क्यों गिरना? क्या ये मंदिर है? क्या ये त्योहार है? नहीं, ये सब कुछ भी नहीं है। हमें बुद्धिमान व्यक्ती की तरह व्यवार करना चाहिए। ब्रामन देवी देवताओं को दिखो, एक देवता तो हाथ में भाला या त्रिशूल उठा कर खड़ा है, दूसरा धनुषबान, अन्य दूसरे देवी देवता कोई गुर्ज, खंजर, ढाल के साथ हैं, ये सब क्यों है? एक देवता तो अपनी उगली के उपर चारों उसे लैस करने और धनुषबान की जगे मशीन गन या बंदूग धारन क्यों नहीं करते? रत को छोड़ कर क्या क्रिशन टैंक पर सवार नहीं हो सकते? मैं पूछता हूँ कि जनता इस परमानू युग में इन देवी देवताओं के उपर विश्वास करते हुए क्यों नहीं दर्विड कडगम अंदोलन उन सभी शास्त्रों, पुराणों और देवी देवताओं में आस्ता नहीं रखता जो वर्ण तथा जाती विवस्था को जैसे का तैसा बनाए रखे हैं पेरियार साहब की ये बाते सुनकर ब्रहमन वादी जल भुन जाते हैं पेरियार के इन महान विचारों को अपने साथियों के साथ साजा करें